चुनौती से लड़कर जो जीतते हैं, बहादुर वही कहलाते हैं।
क्या लगता है भूमिहारों ने पाला बदलने की तैयारी कर ली है? इस बार वो आपके साथ आएंगे?
अभी तक महागठबंधन से कोई उम्मीदवार ऐसे नहीं है कि पाँच साल रेगुलर पार्टी में रहकर काम किए और अभी उम्मीदवारी लेने के लिए तैयार है। ऐसा कोई उम्मीदवार lakhisarai में नहीं है। जनता निश्चित है एनडीए के पक्ष में जाएगी, लेकिन अगर विजय कुमार सिन्हा जी रहेंगे उम्मीदवार तो निश्चित ही वो दूसरे को देगी, विजय कुमार सिन्हा को नहीं स्वीकार।
नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बिहार में विधानसभा चुनाव को लेकर पूरी तैयारियां जोरों पर है। भले ही ये चुनाव महागठबंधन वर्सेस एनडीए का हो, लेकिन एनडीए के अंदर खाने भी इसको लेकर कवायदें काफ़ी तेज़ हैं। सभी लोग दम भर रहे हैं कि हम सबसे ज़्यादा उम्मीदवार को विधानसभा के क्षेत्र में इस चुनावी रण में उतारेंगे। इसी बीच 20 ऐसी सीटें हैं जो कि हॉट सीट है और इन सीटों पर BJP Vs JDU की लड़ाई देखने को मिलेगी। उन्हीं में से एक सीट पर हम आज बात करेंगे, वहां की रणनीति के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, वहां की समस्या क्या है उसके बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे। हम आज बात करेंगे lakhisarai विधानसभा क्षेत्र की, जहां से बीजेपी के अभी विधायक हैं, लेकिन अब जेडीयू की तरफ से भी दावेदारी पेश की जा रही है, यानी कि जो कठोर जो चुनौती है वो देखने को मिलेगी और टक्कर भी जोरदार होगा। इस वक्त हमारे साथ सुजीत सिंह है जो कि जेडीयू के नेता हैं और इस वक्त वो उसी विधानसभा क्षेत्र से दावेदारी पेश करने वाले हैं। उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उनकी तैयारी कितनी है। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद ऋचा जी।
आप इस वक्त विधानसभा क्षेत्र में और खास करके lakhisarai विधानसभा क्षेत्र से दावेदारी पेश करना चाहते हैं और वो विधानसभा क्षेत्र अभी सुर्खियों में है, तो आपको नहीं लगता कि चुनौती कठोर होगी इस बार?
चुनौती तो सामने रहती ही है, चाहे किसी भी परीक्षा में जाइएगा तो चुनौती आपको मिलेगी ही, और चुनौती से लड़कर जो जीतते हैं बहादुर वही कहलाते हैं।
चुनौती से लड़के जो आगे बढ़े हैं बाजीगर वही कहलाते हैं। और सर, आपको क्या लगता है कि अभी आप वहाँ से, उस क्षेत्र से दावेदारी पेश करने वाले हैं, वहाँ की समस्या के बारे में भी आपने जाननी होगी, तो कौन सा ऐसा मुद्दा है जिस पर काम करने की ज़रूरत है?
अभी वहाँ ढेर सारी ऐसी मुद्दा हैं जो कि हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा चुनौती होगा, और आगामी ये लगातार दस वर्षों से विधायक हैं और अभी मंत्री भी हैं विजय कुमार सिन्हा जी, लेकिन जनता उनसे ऊब चुकी है। वहाँ कोई भी हायर उच्च शिक्षा की व्यवस्था नहीं है, वहाँ सेंट्रल स्कूल और ऐसे मेडिकल कॉलेज के लिए ज़मीन उपलब्ध नहीं है। आज तक किसानों के साथ वो बैठक नहीं कर पाए हैं। आज भी ढेर ऐसे गांव हैं जहां की सड़क से जुड़ नहीं पाया है वो गांव, जैसे कठौतिया गांव है, ठेकही है हलसी प्रखंड में, lakhisarai बड़हिया प्रखंड में अभी भी मालपुर है, धीरा डांड है, ऐसे ढेर सारे गांव हैं जो भी अभी सड़क से नहीं जुड़े हैं और वो केवल जनप्रतिनिधि के उदासीनता के कारण नहीं जुड़ पाए हैं। लोगों में आक्रोश है, लोग किसी भी स्थिति में किसी दूसरे उम्मीदवार को देने के लिए तैयार हैं, लेकिन विजय कुमार सिन्हा को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है।
तो सर ये तो लड़ाई खुद ही अपने घटक दल से ही हो जाएगी, क्योंकि एनडीए में खुद बीजेपी और जेडीयू दोनों एक साथ आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है और ऐसे में आपको नहीं लगता कि लड़ाई दोनों के बीच है?
एनडीए को सीट जीतने की ज़रूरत है, उम्मीदवार की नहीं। सीट जीतने के लिए वो निश्चित ही एक मजबूत उम्मीदवार की तलाश है उन्हें, और मुझे उम्मीद है अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष पर कि इस बार lakhisarai का सीट जदयू का होगा, मुझे पूर्ण विश्वास
लेकिन मोदी का लहर भी है, तो मोदी की लहर में नीतीश के सुशासनी छवि का कितना असर पड़ेगा?
है। माननीय नीतीश जी का जो काम है वो दिखता है, हर सड़क में हर गली में दिखता है, लेकिन जहां जनप्र-, जनप्रतिनिधि उदासीन है वहाँ काम कम दिख रहा है। लोगों की शिकायतें बहुत ज़्यादा है, लोगों की जन समस्या बहुत ज़्यादा है, कोई वहाँ सुनने वाला नहीं है कि आखिर उसका सुनेगा कौन।
जातीय समीकरण क्या है सर वहाँ पर?
जातीय समीकरण lakhisarai, अगले बार मैं निर्दलीय चुनाव लड़ा था lakhisarai विधानसभा से और जातीय समीकरण में मैं फंस गया था, जिसके कारण मैं बहुत कम वोट ला पाया था। वहाँ भूमिहार बाहुल्य क्षेत्र lakhisarai है, तो इसलिए निश्चित ही इस बार जो जीत हुई थी विजय कुमार सिन्हा की, वो पैंसठ सौ से जीत हुई थी और जातीय समीकरण के अनुसार भूमिहारों के बलबूते वो जीत कर आए हैं।
तो इस बार लगता है आपको कि वहाँ के भूमिहार आपके पक्ष में जाएंगे, आपको वोट करेंगे?
निश्चित है, इसलिए कि आगामी चुनाव जीतने के बाद वो डायरेक्ट अपना बयान दे चुके हैं कि lakhisarai के भूमिहार भ्रम में ना रहें, मैं भूमिहारों के वोट से नहीं जीतता हूं, मुझे घोंघसा वोट नहीं दिया है, मुझे बड़हिया वोट नहीं दिया है और कोठा बड़ा बड़ा जो भूमिहारों का गांव है उसका बजाबते नाम लेकर उन्होंने ये कह दिया कि भूमिहार भ्रम में नहीं रहें, मैं भूमिहारों के वोट से नहीं जीतता हूँ।
विजय सिन्हा जी ने।
विजय सिन्हा जी ने उनका वीडियो पूरा वायरल हुआ और दिल्ली के एक पेपर में, अखबार में भी छापा गया कि lakhisarai भूमिहार भ्रम में ना रहें, मैं भूमिहारों के वोट से नहीं जीतता हूँ।
तो क्या लगता है भूमिहारों ने पाला बदलने की तैयारी कर ली है, इस बार वो आपके साथ आएंगे?
एकदम निश्चित, एक मजबूत और कर्मठ उम्मीदवार की तलाश है lakhisarai की जनता को और निश्चित वो अपना उम्मीदवार खुद तय करेगी।
lakhisarai की जनता को आप पे भरोसा क्यों करना चाहिए? आप क्या कुछ खास करेंगे उनके लिए, रोड मैप क्या है आपका?
इसलिए कि मैं पाँच साल चुनाव लड़ने के बाद मैं पाँच साल में अट्ठारह सौ दिन, पच्चीस दिन होता है और मैं अट्ठारह सौ दिन जनता के बीच रहा, चाहे कोई डूब गया, कोई सड़क दुर्घटना हो गया, किसी की वृद्धा पेंशन हो, किसी का इंदिरा आवास हो, जहाँ भी शिकायतें मिलती थी मैं उन गरीब असहाय के साथ हर कदम पर खड़ा मिलता था उनके साथ। इसलिए मुझे आशा है कि मैं पाँच साल जो मेहनत किया हूँ और मुझे उम्मीद है जनता से, आगे जनता को तय करना।
तो BJP Vs JDU की लड़ाई तो दिख रही है, लेकिन तेजस्वी यादव सीन में दिख रहे हैं क्या?
नहीं, lakhisarai में दिखाई नहीं देंगे।
आरजेडी का कोई बोलबाला नहीं,
Lakhisarai में नहीं, आरजेडी का कोई बात बोला नहीं,
वहां से तेजस्वी आउट हैं।
तेजस्वी आउट हैं वहाँ से।
महागठबंधन का कोई भी वहां पर बोलबाला है क्या महागठबंधन के किसी भी घटक दल?
अभी अभी तक महागठबंधन से कोई उम्मीदवार ऐसे नहीं है कि पाँच साल रेगुलर पार्टी में रहकर काम किए हों और अभी उम्मीदवारी लेने के लिए तैयार है, ऐसा कोई उम्मीदवार lakhisarai में नहीं है। बस अभी हैं कि पाँच साल गायब रहे और अभी टिकट के लिए आए हैं, बस इतना ही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पार्टी का वर्कर हैं और अभी टिकट के लिए आए हैं, ऐसा उम्मीदवार अभी नहीं है महागठबंधन में।
तो जनता का मिजाज क्या कहता है आपके अनुसार, क्योंकि आप वहां पर दावेदारी पेश करने वाले हैं, तो आपने भापा भी होगा कि जनता किसके पक्ष में जा रही।
जनता निश्चित है एनडीए के पक्ष में जाएगी, लेकिन अगर विजय कुमार सिन्हा जी रहेंगे उम्मीदवार तो निश्चित ही वो दूसरे को देगी, विजय कुमार सिन्हा को नहीं स्वीकार करेगी।
तो ये हॉट सीट की बात हम कर रहे थे lakhisarai विधानसभा क्षेत्र, जहां पर महागठबंधन वर्सेस एनडीए की लड़ाई नहीं है, बल्कि जेडीयू वर्सेस बीजेपी की लड़ाई है। जी हाँ, वहां पर एनडीए ही टकराने वाले हैं। तो सबसे दिलचस्प ये होगा कि आखिर जीत किसकी होती है, क्योंकि बीजेपी ने तो ये कह दिया है कि बड़े भाई की भूमिका में जेडीयू रहेगी, लेकिन जेडीयू किस तरीके से दमखम के साथ उतरती है और कैसे अपने आप को साबित करती है। और इसके साथ जिस तरीके से अभी इन्होंने बताया कि विजय कुमार सिन्हा जी वहां से वर्तमान विधायक हैं, ऐसे में उन्हें टक्कर देने के लिए किस तरह की रणनीति बनाई जाती है और आखिर किसके पक्ष में, किसके पाले में पूरा भूमिहार समाज जाता है, देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation। नमस्कार।